हेलो नमस्कार, कैसे हो आप सब? मैं हूँ Rashmi Sachan और स्वागत है आपका बहुत बहुत मेरे यूट्यूब चैनल पर।
ये देख रहे हैं फ्रेंड्स आप, ये करवा है और ये चांदी का है, ये कितना गंदा हो चुका है नमी की वजह से। और साफ़ करने के बाद ये कुछ इस तरह का चमकदार हो गया है पाँच मिनट में। तो यहाँ पर मेरे पास ये करवा है, ये काफ़ी गंदा है, देख पा रहे होंगे आप, बिल्कुल पीला है, कहीं से भी नहीं लग रहा है कि ये चांदी का है, क्योंकि इसमें काफ़ी नमी इसको लग गई है और मैंने थोड़ा इसे सजाया भी था लास्ट ईयर, तो इसमें सिंदूर वगैरह लगा हुआ है। इसकी वजह से आप देख पा रहे हैं, मैं बहुत अच्छी तरह से आपको घुमा घुमा कर दिखा रही हूँ, ये कितना ज़्यादा गंदा हो चुका है नमी की वजह से। मोस्टली आप चांदी के बर्तनों को नमी में बिल्कुल ना रखें। तो यहाँ तो करवा है, पायल बहुत बड़ा टास्क होता है साफ़ करना हम लेडीज़ों के लिए। और ये मेरे पास चांदी का एक दिया भी है, तो मैं इसे भी साफ़ करूँगी। आपके पास चांदी की मूर्तियाँ, कटोरी, चम्मच, ग्लास कुछ भी है तो उसे आप इसी मेथड से साफ़ करिएगा। तो अभी हम यहाँ पर इन्हें अलग-अलग मेथड से साफ़ करेंगे। मेथड एक ही है, लेकिन जो ये करवा है ये इतना बड़ा है कि ये इस जो हमने ये पैन लिया है, इस पैन में ये करवा जो है वो आ नहीं पाएगा। तो एक पैन ले लेते हैं, इसमें मैंने एक गिलास पानी डाला है क्योंकि मेरे पास बहुत ज़्यादा चीज़ें नहीं हैं साफ़ करने के लिए। अगर आपके पास और ज़्यादा चीज़ें हैं, मूर्तियाँ हैं या और बर्तन हैं, तो आप बड़ा पैन लीजिएगा एक दो लीटर पानी के साथ। मैंने इसमें एक चम्मच भर के बेकिंग सोडा डाला हुआ है, यानी कि खाने वाला सोडा, जो हमारी किचन में बड़ी आसानी से उपलब्ध है। साथ ही साथ ये एल्यूमिनियम फॉइल जिसमें खाना रैप करके देते हैं हम, रोटियां पराठे, इसके कुछ इस तरह से तीन चार बॉल बना के हम डाल देंगे। अच्छी तरह से हमें ये सोडा इसमें अप्लाई कर देना है, जो सोडा का मिक्सचर है।
जिस तरह से वीडियो में आप देख पा रहे हैं, इसी तरह से ये बर्तन बड़ा है। अगर ये छोटा होता तो हम इसे भी पैन में डाल के आराम से डाल देते तो कोई दिक्कत नहीं थी, ये भी तो और भी अच्छी तरह चमक जाता, क्योंकि इसमें इतनी ज़्यादा डिज़ाइन बनी हुई है कि ये थोड़ा मुश्किल हो रहा है इसको साफ़ करना अच्छी तरह से। और मैंने भगोने से जो मैंने रखा हुआ था उसमें पायल और दिया डाला था, उसको निकाल लिया है। और मैंने यहाँ पर एक इस तरह की एक डलिया ले लिया है, एक बड़ा बर्तन ले लिया है, जिसमें मैं आपको दिखा सकती हूँ साफ़ करके। तो मैं, मुझे अब कोई साबुन लगाने की ज़रूरत नहीं, कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं, वही जो गर्म पानी जिसमें हमने उबाला था, ब्रश से ले लेकर इस तरह से हम इसे थोड़ा थोड़ा रगड़ देते हैं। हालांकि रगड़ने की ज़रूरत है नहीं, बस हल्का सा हाथों से ही रब करने के, लेकिन ब्रश से थोड़ा और कर देंगे तो जितने भी जो मैल है, जो भी है वो घुसा हुआ है मिट्टी वगैरह डिज़ाइन में, वो सब निकल जाएगा बड़ी आसानी से और बहुत ज़्यादा रगड़ना नहीं पड़ेगा आपको। ये बहुत इनमें शाइनिंग आ गई है एलुमिनियम की वजह से। एलुमिनियम फॉइल का बहुत ज़्यादा असर होता है। मैं इसे साफ पानी से आपको धोकर दिखाती हूँ। ये देखिए, ये बहुत ही अच्छी तरह से चमक रही हैं, एकदम नए जैसी ब्राइटनेस आ गई है इसमें। बस इसी तरह से हम दिए को भी साफ़ कर लेंगे। अगर आपके पास काफ़ी लोगों के यहाँ बहुत बर्तन होते हैं तो दिया साफ़ करना थोड़ा इससे आसान नहीं लग रहा है मुझे ब्रश से, तो इसे जो बर्तन वाला बार होता है हमारे पास जिससे हम बर्तन साफ़ करते हैं, तो उसी गर्म पानी के हेल्प से जिसमें हमने इसे उबाला था, इसे इसे हम रगड़ कर इसे साफ़ करेंगे। और आप देखेंगे कि ये एकदम लाल था जब हमने डाला था, कॉपर जैसा था, और अभी एकदम ये वाइट निकलेगा। सोडा और एल्यूमिनियम ऊपर से गर्म पानी, तो ये सब बहुत ही कमाल का काम करते हैं। देख पा रहे हैं ये कितना वाइट हो गया है। तो आप देख पा रहे हैं दिवाली आ रही है, त्यौहार आ रहे हैं, तो हम सभी लोगों को सफाई की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ने वाली है। तो आप इसी तरह से चांदी के बर्तन चमकाइए, क्योंकि नॉर्मल जब हम साबुन से साफ़ करते हैं तो इतनी अच्छी चमक नहीं आती है। आप देख पा रहे हैं साफ साफ देखिए अभी उसका और कलर और इसका कलर कितना डिफरेंट लग रहा है। तो ये तो साफ़ हो गए हैं, अब हम साफ़ करते हैं अपना ये करवा। तो इसे भी हम ब्रश से जेंटली, या फिर अगर आपका करवा प्लेन है, कोई डिज़ाइन नहीं बनी है, तो आप बार का इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन मेरे करवा में डिज़ाइन बहुत ज़्यादा बनी है इसलिए मैं ब्रश का इस्तेमाल कर रही हूँ। और इस तरह से ब्रश से रगड़ते हुए जहाँ जहाँ भी आपको दिखे हल्के हल्के हाथों से। अब ये जो 10 मिनट 15 मिनट के लिए हमने सोडा लगा कर रख दिया था, उसकी वजह से इसमें कोई दिक्कत नहीं है, बहुत जल्दी ये अच्छी तरह से सारा मैल इसका जो है वो गल चुका है और निकल जाएगा। मैं आपको दिखा रही हूँ साफ़ पानी से धो करके इसको, देखिए ये कैसा निकल आया है और आप फ़ोटोज़ में भी साफ-साफ देख सकते हैं अंतर।
तो ये लीजिए, रिज़ल्ट आपके सामने है, बिल्कुल सब चीज़ें एकदम अच्छी तरह साफ़ हो गई हैं। मैं उम्मीद कर रही हूँ कि आपको ये वीडियोस काफ़ी हेल्पफुल लगे होंगे। देखिए अब ये दोनों एक ही कलर के हो गए हैं।
तो आने वाले त्योहारों में karwachauth के लिए आप भी इसी तरह से फटाफट सफाई कर डालिए और बाकी लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर करिएगा जिससे कि सभी को हेल्प हो सके। और पसंद आए तो इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर दे दीजिएगा और चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, जिससे कि इसी तरह के अच्छे और आसान टिप्स और ट्रिक्स के वीडियो आपको मिलते रहें।